दोस्तों, आज मैं आपके लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट वीडियो लेके आया हूँ, जिसमें आप दवाई को देखते ही पहचान जाओगे ये दवाई किस काम आती है। अगर आप इस वीडियो को एंड तक देख लेते हैं तो आप बिना किसी प्रॉब्लम के दवाई को आराम से समझ सकते हैं। बहुत ही आसान तरीके से हिंदी और इंग्लिश में मैं आपको बताने वाला हूँ, इसलिए आप वीडियो को बिना स्किप किए एंड तक ज़रूर देखें। और गाइज, चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कर ले ताकि इसी तरह की इन्फॉर्मेटिव वीडियो आपको सबसे पहले मिलती रहे। तो चलिए वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए, किसी भी मेडिसिन के बारे में जानने से पहले हमें दो बातों का पता होना चाहिए। नंबर वन, हमें ये पता होना चाहिए, जैसे हमारे पास कालपोल टैबलेट है तो कालपोल हो गया इसका ब्रांड नेम। इसके जो अंदर होता है, यहाँ पे देखिए ये paracetamol लिखा है, इससे हमें पता लगता है कि ये दवाई किस काम आती है। अब paracetamol सभी को पता है, फीवर को कम करने के लिए यूज़ किया जाता है। और इसके जो ब्रांड होते हैं, जैसे कालपोल टैबलेट या क्रोसिन टैबलेट या डोलो टैबलेट, इन सभी में आपको paracetamol देखने को मिल जाएगा। ये जो paracetamol होता है ये होता है कंपोजिशन। कंपोजिशन बोल सकते हैं, कंपोनेंट बोल सकते हैं, कंटेंट बोल सकते हैं, कुछ भी बोल सकते हैं, ये इसका कंपोजिशन होता है। इसी से हमें पता लगता है कि दवाई किस काम आती है। और जो ये ब्रांड है, ब्रांड तो कंपनी कोई भी नाम रख देती है, जैसे अभी मैंने आपको बताया क्रोसिन टैबलेट या डोलो टैबलेट, ऐसे कुछ भी ब्रांड हो सकता है। तो हमें ब्रांड को नहीं, सिर्फ साल्ट देखना है। साल्ट से ही हमें पता लगता है कि ये दवाई किस काम आती है। यहाँ तक सब क्लियर। और इसका दूसरा पॉइंट आता है suffix और प्रीफिक्स। देखिए, suffix वो होता है जिसके लास्ट की डिजिट सेम होती है, यानी लास्ट के जो अक्षर होते हैं वो सेम होते हैं। जैसे मैंने यहाँ पे लिखा है चढ़ाई या पढ़ाई, इसके जो लास्ट शब्द है वो दोनों के सेम हो रहे हैं। जैसे चढ़ाई में ढाई, पढ़ाई में ढाई, दोनों का ढाई ढाई सेम हो रहा है। तो ये हो गया हमारा suffix. जिसके लास्ट के अक्षर सेम होते हैं उसे बोलते हैं suffix, और जिसके शुरू के अक्षर सेम होते हैं उसे बोलते हैं प्रीफिक्स। जैसे उपकार या उपचार, यहाँ पे आप देख सकते हैं इन दोनों में जो शुरू में उप आ रहा है वो बिल्कुल सेम आ रहा है, तो ये होता है हमारा प्रीफिक्स। तो इन दो बातों का हमें ध्यान रखना होता है। suffix जो होता है उसके लास्ट के अक्षर सेम होते हैं और प्रीफिक्स के शुरू के। अब जब हम मेडिसिन के बारे में जानते हैं तो सबसे ज़्यादा हमें suffix के ऊपर ही फोकस करना पड़ता है, क्योंकि जितनी भी दवाइयाँ होती है अधिकतर suffix के ऊपर ही होती है, यानी उनके लास्ट के अक्षर सेम होते हैं, तो उसी से हमें पता लगाना होता है कि ये मेडिसिन किस काम आती है। तो यहाँ तक सब क्लियर। अब मैं आपको मेडिसिन के बारे में बताना शुरू करता हूँ। सबसे पहले हम जानेंगे पराजोल के बारे में। अभी मैंने आपको बताया पराजोल जो है वो एक साल्ट नेम है, यानी कंपोजिशन है, इसी से हमें पता लगेगा।
अब प्राजोल जिस भी मेडिसिन में आपको मिल जाएगा, जैसे ओमेप्राजोल या पेंटोप्राजोल, रेबीप्राजोल, इनका लास्ट का जो प्राजोल है वो सेम हो रहा है, तो ऐसी मेडिसिन को एंटी अल्सर यानी एसिड के अमाउंट को डिक्रीज़ करने के लिए यूज़ किया जाता है। यानी अगर किसी पेशेंट को एसिड बनता है, पेट में बहुत ज़्यादा एसिड बनता है, उसको कम करने के लिए इस साल्ट को यूज़ किया जाता है, जिस पे लिखा होगा प्राजोल और उसके अंदर कितनी भी मेडिसिन हो, ओमेप्राजोल, पेंटोप्राजोल, रेबोप्राजोल, इस तरह की जितनी भी मेडिसिन होगी वो सब एसिड अमाउंट को डिक्रीज़ करेगी। सेकंड आता है हमारा माइसिन। जिस मेडिसिन में आपको लास्ट में माइसिन देखने को मिल जाएगा, जैसे एजिथ्रोमाइसिन या क्लारिथ्रोमाइसिन, एरिथ्रोमाइसिन, जिस मेडिसिन में भी आपको लास्ट में माइसिन देखने को मिल जाएगा तो आपने समझ लेना है ये एंटीबायोटिक्स टैबलेट है जो कि बैक्टीरियल इन्फेक्शन में यूज़ की जाती है, लाइक थ्रोट इन्फेक्शन या नोज़ का इन्फेक्शन, आई इन्फेक्शन, इस तरह के इन्फेक्शन में इस टैबलेट को यूज़ किया जाता है। नेक्स्ट ओलोल टैबलेट। ओलोल टैबलेट में आपको लास्ट ओलोल देखने को मिल जाएगा, जैसे एटोनोलोल या मेटोप्रोलोल, इस तरह से आपने देखने को मिल जाएगा। तो आपने समझ जाना है ये बीटा ब्लॉकर्स टैबलेट है, यानी हाई बीपी को कंट्रोल करने के लिए इस टैबलेट को यूज़ किया जाता है। अगर किसी पेशेंट का हाई बीपी हो जाता है, नॉर्मल बीपी 80 टू 120 होता है, अगर 120 से ऊपर बीपी हो जाता है तो ऐसी कंडीशन में एटोनोलोल या मेटोप्रोलोल या फिर जिस मेडिसिन में लास्ट में ओलोल लगा है, इस तरह की मेडिसिन दे सकते हैं। यहाँ तक सब क्लियर। और दोस्तों, इससे पहले हम बच्चों में रोज़ाना चलने वाली मेडिसिन के बारे में वीडियो बना चुके हैं। अगर आपने अभी तक वो वीडियो नहीं देखी है तो डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दे दूंगा, वहां से जाकर आप वीडियो देख सकते हैं। उस वीडियो में हमने मेडिसिन की डोज भी बताई है, जैसे paracetamol टैबलेट की डोज 15 एम जी पर के जी पर डोज होती है, सिपोडॉक्सिम की 10 M G पर के जी पर डे डोज होती है। इस तरीके से हमने सारी मेडिसिन की डोज खुलकर बताई है। वो वाली वीडियो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है, आप उस वीडियो को भी देखें, वो वीडियो आपके बहुत ज़्यादा काम आएगी। अब हम जान लेते हैं सेट्रॉन टैबलेट के बारे में। जिस मेडिसिन के लास्ट में आपको सेट्रॉन देखने को मिल जाएगा, लाइक ओंडानसेट्रॉन, ग्रैनीसेट्रॉन, डोलासेट्रॉन, जिस मेडिसिन में भी आपको सेट्रॉन लास्ट में देखने को मिल जाएगा तो समझ लेना ये एंटी इमेटिक्स टैबलेट है। एंटी इमेटिक्स मतलब जो नोजिया और वोमिटिंग को कंट्रोल कर दिए, यानी अगर किसी पेशेंट को उल्टी लगती है, जी मिचलाता रहता है, तो ऐसी कंडीशन में सेट्रॉन वाली टैबलेट दी जाती है, यानी जिसके लास्ट में सेट्रॉन लगा होता है, इस तरह की मेडिकेशंस दी जाती है। अब हम जान लेंगे नाजोल टैबलेट के बारे में। जिस मेडिसिन के लास्ट में आपको नाजोल देखने को मिल जाएगा, लाइक fluconazole, केटोकोनाजोल, इस तरह से जिस मेडिसिन के लास्ट में आपको नाजोल देखने को मिल जाएगा तो आपको एक सेकंड में समझ लेना है ये एंटी फंगल टैबलेट है, जो कि फंगल इन्फेक्शन को ठीक करने के लिए यूज़ की जाती है। लाइक ईचिंग हो जाती है, मतलब दाद खाज खुजली हो जाती है, रैशिस हो जाती है, एलर्जी हो जाती है, इस तरह की कंडीशन में नाजोल वाली टैबलेट को यूज़ किया जाता है। उम्मीद करता हूँ ये छोटी सी वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई होगी।